हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टू मैं चैनल आज मैं आपको बताऊंगी कि एजीली कैसे स्नोमेंट बनाना है सॉक्स और कॉटन से किस तरह से हम स्नोमेंट बना सकते हैं तो देखते हैं उसके लिए क्या-क्या मट्रियल चाहिए हमें चाहिए वाइट सॉक्स सीजर रैड रेबिन कुछ रबर बैंक्स और कॉटर वाइट सॉक्स को कट करना है रबर बैंक्स लगा के इस तरह से सॉक्स उल्टा कर देना है इसके हंदर हम कॉटन फिलप कर देंगे अब इस तरह से पूरे सॉक्स में कॉटन फिलप कर देना है और उपर से जैसे आगे बन किया है वैसे इधर उपर से रबर बैंक्स लगा देना है उसके बाद सेंटर में एक रबर बैंक्स लगा देंगे सेंटर से थोड़ा सा उपड़ इस तरह से रेडी हो जाएगा कि उसके बाद थोड़ा और कट करना है सॉक्स को करना से कैप प्रिपैर करना है और उसको सभी साइड से प्रॉपरली फोल्ड कर देना है और उसकी कैप ना निकल जाए तो उसके लिए आप इस तरह से कुछ पीन भी लगा सकते हो डेकोरेशन के लिए आप कुछ भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो यहाँ पर यह रबबड ना देखे इसके लिए हम यहाँ पर रेड रिबीन यूज़ करेंगे इस तरह से हमने रिबीन लगाई है और उसके उपर हमने डेकोरेशन के लिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह मोती लगा दिया है अब रेड रिबीन से हमने यहाँ पर फ्लावर प्रिपैर किया है उसको हम यहाँ पर चिपका देंगे साइड में और इदर भी हम डेकोरेशन करने के लिए इस तरह से पूरा स्नुमेंट प्रिपेर हो जाएगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइप कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू